नमस्कार, आकार ढिंडोरा में मैं फिर से प्रस्तुत हूँ आपके सामने एक नए टॉपिक के साथ। आज का टॉपिक है विवाह। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। चलिए चलते हैं और जानते हैं कि विवाह क्या होता है, कैसे हमारी भारतीय संस्कृति में कितने टाइप के विवाह होते हैं और कैसे हमारी भारतीय संस्कृति में विवाह को मान्यता मिली है। भारतीय संस्कृति के अंतर्गत रीति रिवाज, परंपरा, खान पान, कला, आदत, व्यवहार और नैतिक मूल्य आदि का अध्ययन किया जाता है। इसी में विवाह भी आता है, जो 16 संस्कारों में एक महत्वपूर्ण संस्कार है और चारों आश्रमों में जो दूसरा आश्रम होता है गृहस्थ आश्रम, उसमें प्रवेश करने का द्वार है। समाजशास्त्री बोगार्ट्स के अनुसार विवाह स्त्री पुरुष के पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने की संस्था है। मर्डाक के अनुसार सभी समाजों में विवाह के 3 उद्देश्य हैं: यौन संतुष्टि, आर्थिक सहयोग, संतानों का समाजीकरण एवं लालन पालन। धर्म ग्रंथों में हमें विवाह के 8 प्रकारों का वर्णन मिलता है। प्रथम 4 प्रकार के विवाह श्रेष्ठ विवाह की श्रेणी में आते हैं। प्रथम ब्रह्म, दूसरा दैव, तीसरा आर्ष, चौथा प्रजापत्य। अंत के 4 विवाह निकृष्ट श्रेणी में आते हैं। पांचवा असुर, छठा गंधर्व, सातवां राक्षस और आठवां पिशाच। अब हम जानते हैं ब्रह्म विवाह के बारे में। ब्रह्म विवाह आज भी समाज में सबसे ज्यादा प्रचलित और सबसे ज्यादा मान्य विवाह माना जाता है। इस विवाह के अंतर्गत कन्या का पिता अपनी कन्या के लिए विद्वता, सामर्थ्य एवं चरित्र की दृष्टि से सबसे योग्य वर को विवाह के लिए चुनता है। आज के दौर में इसे सामाजिक विवाह भी कहा जाता है। दूसरा आता है दैव विवाह। दैव विवाह एक ऐसा विवाह होता था जब पुरोहित घर में यज्ञ कराता था तो कन्या का पिता पुरोहित को अपनी कन्या दान दे देता था। वो ऋषि जो पुरोहित होता था, जो यज्ञ करा रहा होता था, वो उस कन्या को एक्सेप्ट कर लेता था, वो दैव विवाह कहलाता था। हालांकि अब इस समाज में ये विवाह एक्सेप्टेबल नहीं है, अब प्रासंगिक नहीं है। तीसरा आता है आर्ष विवाह। यह विवाह प्राचीन काल में प्रचलित था। इसमें ऋषि अपनी पसंद की कन्या के पिता को गाय और एक जोड़ा बैल भेंट करता था। अगर यह भेंट स्वीकार कर ली जाती थी तब विवाह हो जाता था, यदि यह भेंट अस्वीकार की जाती थी तब विवाह नहीं होता था। हालांकि यह विवाह इस समाज में अब प्रासंगिक नहीं है, यह प्राचीन काल में प्रासंगिक था। चौथा आता है प्रजापत्य विवाह। प्रजापत्य विवाह भी ब्रह्म विवाह के समान है। प्रजापत्य विवाह में कन्या का पिता नव दाम्पत्य को संबोधित करते हुए आदेश देता है, तुम दोनों मिलकर आजीवन धर्माचरण करो। कन्या के पिता का यह आदेश ही ब्रह्म विवाह और प्रजापत्य विवाह में एकमात्र अंतर प्रदर्शित करता है। अब पांचवें प्रकार का विवाह आता है असुर विवाह। असुर विवाह ऐसा विवाह होता है जिसमें कन्या के घर वाले यानी कन्या के माता पिता या संबंधी पुरुष की तरफ से या दूल्हे की तरफ से पैसे लेकर के अपनी कन्या का विवाह करते हैं। ऐसे विवाह को असुर विवाह की श्रेणी में रखा जाता है। एक मूवी हम लोगों ने सबने देख रखी है, देवदास। देवदास में जो ऐश्वर्या राय की माँ होती है वो कहती हैं हम होंगे बेटी बेचने वाले, कौशल्या तुम्हारी तरह नहीं कि हम बेटी भी लें और धन भी लें। ठीक है, तो अभी भी कुछ समूह समाज में ऐसे हैं जो अपनी बेटियों की शादी के लिए धन लेते हैं तब अपनी बेटियों की शादी करते हैं। तीसरा आता है गंधर्व विवाह। गंधर्व विवाह क्या होता है? जब कोई पुरुष या स्त्री अपनी इच्छा अनुसार विवाह करता है तो इसे गंधर्व विवाह कहा जाता है। महाभारत और वत्सयायन इसे सर्वोत्तम विवाह मानते हैं। दुष्यंत और शकुंतला का विवाह गंधर्व विवाह की श्रेणी में आता है। अब आता है राक्षस टाइप ऑफ विवाह। बलपूर्वक, छल कपट, युद्ध एवं संघर्ष के द्वारा कन्या का अपहरण करके जोर जबरदस्ती से किया हुआ विवाह राक्षस विवाह कहलाता है। उसके बाद आता है पिशाच विवाह। स्त्री की सहमति के बिना उसके साथ छल कपट से या अचेतन अवस्था में संभोग करने के बाद विवाह करना पिशाच विवाह कहलाता है। क्योंकि संभोग के बाद कन्या के साथ ससम्मान विवाह कर लेता था, इसलिए धर्मशास्त्रों ने इसे विवाह की श्रेणी में स्थान दिया है ताकि समाज में विकृति ना पैदा हो तथा समाज में स्त्री की सम्मान की रक्षा हो सके। वर्तमान में ऐसे विवाह हम देख सकते हैं कि खाप पंचायतें या जो लोकल पंचायतें होती हैं, जब किसी स्त्री के साथ ऐसा हो जाता है तो ज़्यादातर वो जो पुरुष जिसने ऐसा कुछ स्त्री के साथ सम्मान के साथ छेड़खानी की होती है उसी से विवाह करा दिया जाता है। तो ऐसे एग्जाम्पल्स अभी भी हमें समाज में देखने को मिलते हैं। हिंदू धर्मशास्त्रों ने इन विवाहों के अतिरिक्त स्वयंवर, अनुलोम, प्रतिलोम विवाहों का भी उल्लेख किया है। अब बात करते हैं स्वयंवर विवाह की। स्वयंवर विवाह बहुत ही इंटरेस्टिंग विवाह था और यह आज भी समाज में प्रचलित है। हम सभी देख सकते हैं कि राखी सावंत या राहुल महाजन जी ने स्वयंवर रचा है। स्वयंवर की प्रक्रिया कुछ ऐसी होती है। इस विवाह में एक समारोह में कन्या स्वयं की इच्छा से वर का चयन करती है। रामायण काल में सीता का स्वयंवर तथा महाभारत काल में द्रौपदी का स्वयंवर हुआ था। स्वयंवर विवाह का श्रेष्ठ उदाहरण भी माना जाता है। हाँ, वो अलग बात है कि अब पुरुष भी स्वयंवर करने लगे हैं, राहुल महाजन इसका एग्जाम्पल है। अनुलोम विवाह। अनुलोम विवाह में उच्च वर्ण का पुरुष तथा निम्न वर्ण की स्त्री होती थी। ब्राह्मण ऋषि अगस्त का लोपामुद्रा के साथ विवाह श्रेष्ठ उदाहरण है इसका। अब बात करते हैं प्रतिलोम विवाह की। प्रतिलोम विवाह उच्च वर्ण की कन्या तथा निम्न वर्ण का पुरुष होता था। शुक्राचार्य की कन्या देवयानी का ययाति से विवाह प्रतिलोम विवाह के श्रेष्ठ उदाहरण हैं। आज हमने उन विवाहों के बारे में जाना जो हमारे ग्रंथों में उल्लेखित हैं, जिन्हें हम ग्रंथों में पढ़ते हैं। कुछ आज भी प्रासंगिक है, कुछ प्रासंगिक नहीं बचे हैं। अब हम आगे ये जानेंगे कुछ अलग टाइप के विवाह भी हमारे संस्कृति में ऐड हुए हैं। जैसे कि हम जनजाति विवाह की बात करते हैं, सैकड़ों टाइप ऑफ जनजाति विवाह हैं। कैसे बहुपति विवाह होता है, किस टाइप से आजकल समलैंगिक विवाह को भी मान्यता धीरे धीरे मिलने लगी है, बहुत सारे देशों ने दी है। तो हम इन सब के बारे में भी जानेंगे, लेकिन आगे आने वाले एपिसोड्स में, आगे आने वाली जानकारी में हम धीरे धीरे अपनी भारतीय संस्कृति में जो प्राचीन में चल रही थी, जो आज चल रही है, जो आगे भी चलेगी या जिनके आने के आसार हैं, उन सब पर धीरे धीरे चर्चा करेंगे। तब तक के लिए सपोर्ट करते रहिए, आप हमें देखते रहिए हमारे प्रोग्राम। हम जितने भी टॉपिक्स ला रहे हैं, कोई भी टॉपिक ऐसा नहीं ला रहे हैं जो सिर्फ पीसीएस या आईएएस या समीक्षा अधिकारी से संबंधित हो। ऐसे भी टॉपिक हैं जो आपके एग्जाम के लिए तो उपयोगी हैं ही, साथ साथ में आपके जीवन शैली के लिए उपयोगी हैं। भाई विवाह तो सभी करते हो, कम से कम पता तो होना चाहिए आप किस टाइप का विवाह कर रहे हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि भारतीय संस्कृति में जीवन जीने के क्या क्या तरीके हैं, हमारी संस्कृति में कितने संस्कार हैं, कौन कौन से संस्कार के क्या क्या फायदे हैं। हम सिर्फ वीडियो इसी पे बना रहे हैं। अगर आप लोगों का सपोर्ट हमें मिलता रहेगा तो हम अपना ये सफर जारी रखेंगे। Thank you.